Target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में दो बड़ी सूचनाएं हैं, एक तो है टीजीटी और पीजीटी की, दूसरा है नए आयोग का आखिरकार विरोध क्यों हो रहा है, एक बड़ी सूचना है। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, ताकि आप लोगों को भी इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट्स सबसे पहले मिलती। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना उन विद्यार्थियों के लिए है जो विद्यार्थी केंद्रीय विद्यालय संगठन की भर्ती, प्राथमिक शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं। वे सभी अभ्यर्थी चक्षु प्रकाशन की इस बेस्ट बुक को ले सकते हैं। अगर विद्यार्थी कम समय में तैयारी करना चाहते हो तो ये पुस्तक बेस्ट है, क्योंकि इसमें 2000 से ज्यादा वैकल्पिक प्रश्न दिए हुए हैं जो कि उसी पैटर्न के हैं जिस प्रकार के प्रश्न केवीएस की भर्ती में पूछे जाते हैं, और ये संभावित प्रश्न भी हैं। एक चीज और है कि यहाँ पर कि ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के अलावा यहाँ पर पूरा का पूरा डिस्क्रिप्टिव मटेरियल भी दिया हुआ है, स्टडी मटेरियल, जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। चाहे वो करंट अफेयर के क्वेश्चन हो, चाहे वो आपके सब्जेक्ट के क्वेश्चन हो, चाहे कंप्यूटर के क्वेश्चन हो, सारा का सारा जो सिलेबस है इस पुस्तक में कवर किया गया है। चक्षु प्रकाशन की ये पुस्तकें आपको सभी कापी किताबों की दुकानों में मिल जाएंगी, और अगर आप लोग ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहां पर जाकर के आप लोग ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। जैसा कि मैंने यहां पर लिखा हुआ है, टीजीटी पीजीटी चयन बोर्ड जीत पक्की है, चेयरमैन पहुंचे चयन बोर्ड। चूंकि विद्यार्थी लगातार दो तीन दिनों से प्रयागराज में चयन बोर्ड में धरना प्रदर्शन कर, इस कड़ाके की सर्दी में विद्यार्थी पहुंच जाते हैं रोज सुबह, और दोनों तरफ, चारों तरफ दोनों गेट में विद्यार्थी धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जबरदस्त नारेबाजी हो रही है। और जैसा कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपसे कहा था कि चेयरमैन जो है वो किसी से मिलते नहीं थे और प्रयागराज नहीं आती, ये सबसे बड़ा एक आरोप था विद्यार्थियों का। और जानकारी ये मिली है कि जो चेयरमैन है वो कल ही प्रयागराज आ गए थे। कल कुछ विद्यार्थियों से बात भी हुई और जबरदस्त वहां पर नारेबाजी हो रही है दोनों गेट।
कोई कार्य नहीं करने के लिए जो है रोका गया है चयन बोर्ड को, यह कहना जल्दबाजी होगा। लेकिन हमारा यह मानना है कि अभी जो चल रहा है चयन बोर्ड अस्तित्व में है तो वो अपना परीक्षा तिथि की घोषणा कर दें या सीटों में वृद्धि के लिए अधियाचन का पोर्टल खोल दें।
वहीं पर छात्रों की तरफ से अपील किया गया है कि थोड़ा सा छात्र और ताकत लगा दें। आज भी ये धरना प्रदर्शन चल रहा है, अगर विद्यार्थी आज भी आ जाते हैं, लगातार क्रमिक अनशन में आते हैं, तो जरूर निश्चित तौर पर चयन बोर्ड की तरफ से जो है वो हार होगी और विद्यार्थियों की जीत, सीटों में वृद्धि हो सकती। छात्रों की तरफ से कहा गया कि अगर आप लोग आते रहिए और एकजुटता है, लोकतंत्र की सबसे बड़ी ताकत है। वीरेश कुमार राय जी जो चेयरमैन है वो अभी चार दिन प्रयागराज में रहे। शीतला प्रसाद ओझा प्रतियोगी छात्र प्रतिनिधि तो जहां पर एक तरफ आप लोग देख सकते हैं प्रतियोगी छात्र मोर्चा के जो छात्र हैं वो जबरदस्त प्रदर्शन कर रहे हैं, तो वहीं पर आप लोग देख सकते हैं
चयन बोर्ड होश
इसके बाद में एक और सूचना जो सुबह की वीडियो में छूट गई थी और वो सूचना थी कि नया शिक्षा सेवा चयन आयोग का विरोध हो रहा है, बनाने का औचित्य क्या है बताए सरकार। और ये लिखा हुआ समाचार पत्र में अच्छा खासा पूरा कॉलम है यहाँ पर और लिखा है कि नया शिक्षा सेवा चयन आयोग की ना तो जरूरत है और ना ही छात्रों द्वारा इसकी मांग ही की गई है। वर्ष 2019 में भी शिक्षा सेवा आयोग का प्रस्ताव था जिसका छात्रों द्वारा विरोध किया गया और बाद में सरकार को वापस लेना पड़ा। सरकार के इस निर्णय का चौतरफा विरोध हुआ है और युवा मंच ने विज्ञप्ति के माध्यम से कहा है कि शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन और उच्च शिक्षा निदेशालय के लखनऊ शिफ्टिंग का प्रस्ताव स्वीकार नहीं हो सकता है। और युवा मंच ने यहाँ पर घोषणा भी की थी कि जो धरना प्रदर्शन आज होने वाला था पत्थर गिरजाघर में, वो धरना प्रदर्शन अब कल किया जाए। और जो उत्तर प्रदेश के राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल, उनको भी पत्र लिख करके इस मामले में हस्तक्षेप करने की अपील की गई है छात्रों के द्वारा। बात करते हैं जो मैंने कल वीडियो बनाया था TGT PGT EXAM DATE को लेकर के, विद्यार्थी कमेंट कर रहे हैं कि सर ये कैसे हो सकता है कि सदस्य नहीं है और परीक्षा होगी या नहीं होगी। तो जो कल मेरी बातचीत हुई थी उप सचिव जी से, जो प्रभारी उप सचिव हैं, उन्होंने मुझसे बताया था कि मार्च में प्रस्तावित है परीक्षा, चयन बोर्ड की कोशिश है कि मार्च में परीक्षा हो जाएगी, परिणाम के बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता है, तो परिणाम में देरी हो सकती है। वो सूचना मैंने आपको दी थी और देखते हैं आगे क्या होता है। आप लोग धरना प्रदर्शन दबाव तो करते ही रहिए, साथ में अपनी पढ़ाई भी करते रहिए, क्योंकि TGT PGT एक महत्वपूर्ण परीक्षा होती है, एज की कोई बात नहीं होती है। बहुत सारे विद्यार्थी, इसके जो विद्यार्थी होते हैं वो डेडिकेटेड विद्यार्थी होते हैं, केवल इसी भर्ती की तैयारी करते हैं, वो हर जगह मुंह नहीं मारते हैं। इसकी वजह से इसकी मेरिट जो है काफ़ी अच्छी जाती है और इसमें योग्य अभ्यर्थी भी होते हैं। इसलिए आप लोग तैयारी करते रहिए। इसकी कट ऑफ आपको पता ही है, TGT PGT कट ऑफ कितनी ज़्यादा जाती है, इस लगे रहिए और हो सकता है कि आपकी जो है वो परीक्षा जल्दी हो। लेकिन इसी तरीके का दबाव बनाना भी जरूरी है शासन के ऊपर। ये बात, ये जो दबाव धरना प्रदर्शन हो रहा है, इसकी आवाज केवल चयन बोर्ड तक ही नहीं पहुंचती है, इसकी आवाज, इसका असर जो है वो शासन तक जाता है। शासन को जवाब देना पड़ता है और जो अधिकारी होते हैं उनको जवाब देना पड़ता है कि आखिरकार प्रयागराज में धरना प्रदर्शन क्यों हो रहे हैं, तो वो तलब करेंगे मुख्यमंत्री और पता करेंगे। इसलिए आप लोग ये जो प्रदर्शन है, ये जो दबाव है, लगातार बनाते रहिए और जो विद्यार्थी चयन बोर्ड पहुंच सकते हैं वो जल्दी से जल्दी चयन बोर्ड पहुंचे सर्दी में। और बहुत सारे जो छात्र हैं, बहुत सारे जो विद्यार्थी वो वहाँ पहुंच चुके हैं। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दें।